भारी बारिश, तूफानी हवाएं, समंदर में दो मीटर ऊंची लहरें, cyclone dana पहुंचने वाला है और इससे जुड़ी latest अपडेट हम यहां पर आपको बताएंगे। चक्रवाती तूफान दाना अब अपना असर दिखाने लगा है। पश्चिम बंगाल से लेकर ओडिशा तक cyclone dana रौद्र रूप ले चुका है और आज रात में इसका लैंडफॉल होगा। पश्चिम बंगाल और ओडिशा के कई इलाकों में आज यानी कि गुरुवार सुबह भारी बारिश भी हुई और इस दौरान तेज हवाएं भी चली। दरअसल गंभीर चक्रवाती तूफान दाना ओडिशा और बंगाल के तट से बहुत करीब पहुंच चुका है और इसका असर पड़ोसी राज्य बिहार और झारखंड में भी देखा जा रहा है। भारत मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार चक्रवाती तूफान के शुक्रवार तड़के ओडिशा में भितरकनिका राष्ट्रीय उद्यान और धामरा बंदरगाह के बीच दस्तक देने की आशंका है और इस दौरान हवा की रफ्तार 120 किलोमीटर प्रति घंटे की हो सकती है। दरअसल बंगाल की खाड़ी के ऊपर बना चक्रवाती तूफान दाना पिछले छह घंटे के दौरान 12 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उत्तर उत्तर पश्चिम की ओर बढ़ रहा है और ये सुबह साढ़े पांच बजे पारादीप यानी कि ओडिशा से लगभग 260 किलोमीटर दक्षिण पूर्व धामरा जो कि ओडिशा में ही मौजूद है, वहां से 290 किलोमीटर दक्षिण दक्षिण पूर्व और सागर द्वीप पश्चिम बंगाल से 350 किलोमीटर दक्षिण में रहा। मौसम विभाग ने लेटेस्ट बुलेटिन में बताया कि चक्रवाती तूफान दाना के उत्तर पश्चिम की ओर बढ़ने और 24 अक्टूबर की मध्य रात्रि से 25 अक्टूबर की सुबह तक पुरी और सागर द्वीप के बीच उत्तरी ओडिशा और पश्चिम बंगाल के तट को पार करने की संभावना है। इस दौरान हवा की रफ्तार 100 से 120 किलोमीटर प्रति घंटे हो सकती है। मौसम विभाग ने बताया कि पिछले चार घंटे में पारादीप में सबसे अधिक बासठ मिलीमीटर बारिश हुई, जबकि केंद्रपाड़ा जिले के राजनगर में 24 मिलीमीटर बारिश हुई। उसने बताया कि राज्य के भद्रक, बालासोर, जाजपुर, कटक, खुर्दा, जगतसिंहपुर, केंद्रपाड़ा और पुरी के कुछ हिस्सों में दिन में तीन से तीस से चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा चलने के साथ मध्य से तीव्र बारिश होने और गरज के साथ तूफान आने की भी संभावना है। और इस तूफान का असर विमान और ट्रेनों की सेवा पर भी पड़ा है। कई ट्रेनें कैंसिल कर दी गई हैं और कई सारी फ्लाइट्स रद्द कर दी गई हैं। मौसम विभाग के मृत्युंजय महापात्र ने कहा कि cyclone dana से ओडिशा, पश्चिम बंगाल, झारखंड और बिहार प्रभावित होंगे। कोस्टल इलाकों में पेड़ गिरने से लेकर कच्चे घरों के ढहने की आशंका है। उन्होंने ये भी कहा कि हमारे तय अनुमान के हिसाब से चक्रवात आगे बढ़ रहा है और अभी इसकी स्पीड 60 से 70 किलोमीटर है। हवा की स्पीड धीरे धीरे बढ़ेगी और लैंडफॉल के वक्त तूफान दाना की रफ्तार 120 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार तक हो सकती है। लैंडफॉल आज आधी रात से शुरू होगा जो 25 तक चलेगा और समुद्री लहरें एक से दो मीटर तक हो सकती हैं। वहीं मौसम विभाग ने 25 और 26 अक्टूबर को रेड अलर्ट भी जारी किया है। इस तूफान की वजह से पश्चिम बंगाल और ओडिशा के कई इलाकों में बारिश हो रही है और अभी ये चक्रवात 12 किलोमीटर की स्पीड से आगे बढ़ रहा है। 100 से लेकर 120 की स्पीड से हवा चलने पर पेड़ गिर सकते हैं, टहनियां गिर सकती हैं, पेड़ पेड़ों को नुकसान पहुंच सकता है। इसके अलावा कच्चे मकान बड़े स्तर पर ढह सकते हैं, फसलों के भी नुकसान पहुंच सकता है, उसकी भी आशंका है। और ओडिशा और पश्चिम बंगाल के कोस्टल इलाकों में अधिक नुकसान इसका होगा। इसके अलावा झारखंड और बिहार में भी भारी बारिश हो सकती है और इसी को लेकर मौसम विभाग ने अब यहां पर पूरी तरीके से अलर्ट जारी कर दिया है।
।